हेलो फ्रेंड, आज मैं दिखाऊंगा टीवी का और एक न्यू fault repair. तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं टीवी में कैसा और क्या फॉल्ट हुआ है। तो पहले टीवी को ऐसी सप्लाई दे देते हैं यहाँ से, और पावर स्विच ऑन कर दिया मैंने। टीवी का पावर स्विच ऑन करने से स्टैंड बाई लाइट जल रहा है। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं टीवी रिमोट से टीवी पावर बटन ऑन करने से भी टीवी ऑन नहीं हो रहा है। इसका मतलब समझना होगा TV standby mode problem है टीवी में। तो फिर इस प्रॉब्लम के लिए हमें टीवी का पावर सप्लाई सेक्शन का वोल्टेज चेक करना ज़रूरत है। यहाँ पे है टीवी का पावर सप्लाई सेक्शन, जो हमारा आउटपुट सप्लाई वोल्टेज मिलता है टीवी चलाने के लिए। तो फिर इस प्रॉब्लम के लिए हमें यह का सप्लाई वोल्टेज चेक करना होगा। तो इसलिए मीटर का ब्लैक पोर्ट ग्राउंड के साथ रखना होगा पिक्चर ट्यूब का, और मीटर का रेड पोर्ट हमें टच करके देखना होगा all supply voltage output section का। तो पहले हमारा ये जो सप्लाई वोल्टेज है एस एम पीस का, ये हमारा ई टी सप्लाई के लिए 100 वोल्ट 102 वोल्ट का आसपास ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट पिन है, यहाँ पे हमारा जो सप्लाई वोल्टेज मिलता है हॉरिजॉन्टल डाइवर्ट ट्रांसफार्मर के लिए 25 वोल्टेज होना चाहिए। तो यहाँ पे कोई भी सप्लाई वोल्टेज हमें नहीं मिल रहा है, आप देख सकते हैं। और ये जो सप्लाई वोल्टेज ये हॉरिजॉन्टल डाइवर्ट सेक्शन को मिलने से ही टीवी का पावर ऑन होता है। यहाँ का जो 26 वोल्ट सप्लाई वो हॉरिजॉन्टल डाइवर्ट ट्रांसफार्मर को मिलने से ही टीवी का पावर ऑन होता है। तो यहाँ पे है हमारा हॉरिजॉन्टल डाइवर्ट ट्रांसफार्मर, यहाँ पे सप्लाई वोल्टेज नहीं मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं हॉरिजॉन्टल डाइवर्ट ट्रांसफार्मर को कोई सप्लाई वोल्टेज नहीं मिल रहा है। तो फिर TV standby mode problem का यही एक कारण होता है, इसी कारण से तो यहाँ पे कोई भी सप्लाई नहीं मिल रहा है हॉरिजॉन्टल डाइवर्ट ट्रांसफार्मर का। और उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट का सप्लाई देखते हैं, यहाँ पे 10 वोल्ट सप्लाई मिल रहा है। ये सप्लाई मेन आईसी के लिए और मेमोरी आईसी के लिए जो 5 वोल्ट आउटपुट मिलता है ऐसे रेगुलेशन करके। और फिर से एक बार सप्लाई देखते हैं पहले से चेक करके। यहाँ पे पहला पिन है E T supply 110 volt, उसके बाद 26 वोल्ट सप्लाई नहीं मिल रहा है हमें।
और उसके बाद जो मेन एसी सप्लाई है वो मिल रहा है टेन वोल्ट सप्लाई, ओके। और उसके बाद जो सप्लाई है ये साउंड आईसी के लिए फिफ्टीन वोल्टेज का आसपास ये साउंड आईसी का सप्लाई है। ऑल सप्लाई ओके है, लेकिन हमारा ट्वेंटी सिक्स वोल्ट सप्लाई नहीं मिल रहा है। यहाँ पे यहाँ पे जो ट्वेंटी सिक्स वोल्ट सप्लाई मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है। हॉरिजॉन्टल डाइवर्ट ट्रांसफार्मर के लिए ज़रूरत थी, तो इसको सप्लाई वोल्टेज नहीं मिल रहा है, यही रीज़न हो सकते हैं। तो इसको ठीक करना होगा हमें पहले। तो फ्रेंड इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए हमें सबसे पहले चेक करना होगा जो एस एम पी से आउटपुट होता है ट्वेंटी सिक्स वोल्ट सप्लाई आउटपुट देने वाला जो Diode होता है उसको चेक करना होगा। उसके बाद हमें एक एक करके देखना होगा कहाँ पे हमारा वोल्टेज प्रॉब्लम हो रहा है। तो फिर एस एम पी से आउटपुट होने के बाद जो Diode की मदद से हमारा जो सप्लाई मिलता है ट्वेंटी सिक्स वोल्ट, ये है वो Diode, ये दो नंबर पर है ये Diode. इस Diode की मदद से हमारा आउटपुट सप्लाई मिलता है ट्वेंटी सिक्स वोल्ट एस एम पी से। तो इसको हमें चेक करना होगा सबसे पहले ये Diode ठीक है क्या नहीं। तो फ्रेंड ये जो Diode है ये ट्वेंटी सिक्स वोल्ट सप्लाई एसी को डीसी में कन्वर्ट कर देते हैं। तो इसको हमें पहले चेक करके देखना होगा सर्किट से निकल कर।
तो फ्रेंड इस Diode की मदद से हमारा हॉरिजॉन्टल सेक्शन को सप्लाई मिलता है 26 वोल्ट। इस Diode से आउटपुट होता है वो वोल्टेज।
तो इसलिए सबसे पहले इसको चेक करके देखना होगा हमें। तो फ्रेंड ये जो Diode है इसको सर्किट से निकाल लिया, इसका वैल्यू है वन फिफ्टी फोर। इस Diode की मदद से हमारा हॉरिजॉन्टल डाइवर्ट ट्रांसफार्मर को सप्लाई मिलता है ट्वेंटी सिक्स वोल्ट। तो चलिए इसको चेक करके देखते हैं मीटर से। तो आप देख सकते हैं मीटर से टच करने से बीप आवाज़ आ रहा है, इसका मतलब ये शॉर्ट हो गया, ये Diode ख़राब है।
Diode ख़राब हो चुकी है बिल्कुल, ये शॉर्ट शो कर रहा है, आप देख सकते हैं मीटर से बीप आवाज़ आ रहा है। तो फ्रेंड इसका मतलब समझना होगा ये Diode बिल्कुल ख़राब हो चुकी है, इसको हमें चेंज करके यहाँ पे नया Diode लगाना होगा, इसीलिए। तो चलिए यहाँ पे नया Diode लगा के देखते हैं हमारा सप्लाई 26 वोल्ट ठीक हुआ क्या नहीं। तो इसको यहाँ पे लगा देते हैं ऐसे जैसे थी वैसे ही लगाना होगा। तो फिर यहाँ पे नया Diode लगाने के बाद एक बार फिर से यहाँ का सप्लाई वोल्टेज चेक करके देखना होगा। तो चलिए देखते हैं। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं यहाँ का सप्लाई वोल्टेज हमें मिल रहा है अभी 25 वोल्ट 6 वोल्ट मिल रहा है। और हमारा हॉरिजॉन्टल आउट डाइवर ट्रांसफार्मर को भी सप्लाई मिल रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे है हॉरिजॉन्टल डाइवर ट्रांसफार्मर, यहाँ पे भी हमें सप्लाई मिल रहा है जितना ज़रूरत है। तो फ्रेंड अब हमारा ऑल सप्लाई वोल्टेज ठीक हो गया, ओके हो गया। तो अब मैं टीवी ऑन करके देखूंगा क्या टीवी ऑन हो रहा है क्या नहीं। तो आप देख सकते हैं टीवी ऑन हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया। Thank you दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए, और अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह वीडियो मैं हर तरह लाता रहता हूँ।